हेलो दोस्तों, मैं हूं drvandanagulati और आज इस video में हम बात करेंगे arthritis के बारे में। दोस्तों, arthritis शब्द का मतलब है जॉइंट्स में इन्फ्लेमेशन होना, यानी कि जोड़ों में संक्रमण की शिकायत। दोस्तों, विश्व भर में 350 मिलियन से ज्यादा लोग arthritis से जूझ रहे हैं और अगर हम इंडिया की बात करें तो 180 मिलियन से ज्यादा लोग arthritis से पीड़ित हैं। दोस्तों, arthritis शब्द का मतलब है एक या एक से ज्यादा जोड़ों में इन्फ्लेमेशन यानी कि संक्रमण होना। दोस्तों, इस वजह से जोड़ में दर्द होता है, सूजन आ जाती है, लालगी आ जाती है, जोड़ में अकड़न हो जाती है और मरीज जो इन्फ्लेमेशन से जूझ रहा है वो उस जोड़ को आराम से हिला डुला नहीं पाता, यानी कि रेस्ट्रिक्शन ऑफ मूवमेंट हो जाता है। दोस्तों, arthritis बहुत सारे तरीकों के होते हैं, जैसे कि rheumatoid arthritis, osteoarthritis, gout, ankylosing spondylitis, septic arthritis या सोरियाटिक arthritis. और दोस्तों, इनमें जो सबसे ज्यादा कॉमन है वो है osteoarthritis और रूमेटॉइड arthritis. Arthritis में ये देखा जाता है कि arthritis जैसे जैसे उम्र बढ़ती है उसके साथ साथ और ज्यादा वर्स होता चला जाता है। दोस्तों, अब हम बात करते हैं बहुत ही ज्यादा कॉमन टाइप ऑफ arthritis के बारे में, जो कि है osteoarthritis. दोस्तों, osteoarthritis जॉइंट्स में कार्टिलेजेस को इम्पैक्ट करता है। दोस्तों, कार्टिलेज एक ऐसा हार्ड और स्लिपरी टिश्यू है जो कि हड्डियों के एंड्स को कवर करता है। दोस्तों, osteoarthritis में ये कार्टिलेज पर इम्पैक्ट आने की वजह से कार्टिलेज ब्रेक डाउन हो जाता है और इसी वजह से जो जॉइंट्स में दो या दो से ज्यादा हड्डियां हैं वो आपस में रगड़ खाना शुरू कर देती हैं। दोस्तों, इस रगड़ खाने की वजह से जॉइंट में दर्द रहने लग जाता है, सूजन हो जाती है, लालगी आ जाती है, अकड़न हो जाती है और मरीज उस जोड़ को हिला डुला नहीं पाता। दोस्तों, दूसरा बहुत ही कॉमन टाइप ऑफ arthritis है रूमेटॉइड arthritis और दोस्तों ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। दोस्तों, ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स ऐसे डिसऑर्डर्स होते हैं जहां पर हमारी बॉडी का ही इम्यून सिस्टम, जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत सारे इन्फेक्शन से लड़ता है, हमारी बॉडी के खिलाफ काम कर रहा होता है और हेल्दी टिश्यूज को अटैक करता है। दोस्तों, रूमेटॉइड arthritis में भी यही होता है कि बॉडी का इम्यून सिस्टम जॉइंट्स को अटैक करता है और इन्फ्लेमेशन क्रिएट कर देता है और दोस्तों इसी वजह से जोड़ों में दर्द, सूजन, लालगी, रेस्ट्रिक्टेड मूवमेंट्स यानी कि अकड़न और बिल्कुल भी जॉइंट्स का हिलना डुलना बंद हो जाता है।
दोस्तों, रूमेटॉइड arthritis ज्यादातर हाथों में जो फिंगर्स हैं उनके जॉइंट्स को अटैक करता है या रिस्ट जॉइंट्स को यानी कि कलाइयों को ज्यादा अटैक करता है। और दोस्तों, अगर रूमेटॉइड arthritis को समय चलते ना कंट्रोल किया जाए तो ये बॉडी के और ऑर्गन्स पर भी अपना इम्पैक्ट दिखाने लग जाता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टिप्स जिन्हें फॉलो करके आप अपने जॉइंट्स को हेल्दी रख सकते हैं और arthritis से बच सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहला टिप है कि आप एक हेल्दी बॉडी वेट मेंटेन करें, क्योंकि दोस्तों अगर वजन ज्यादा होता है तो बॉडी के जो वेट बेयरिंग जॉइंट्स हैं जैसे कि घुटने, उन्हें लगातार बढ़े हुए वजन को सहना पड़ता है, जिसकी वजह से जोड़ का जो कार्टिलेज है वो डैमेज जल्दी होने के चांसेस बने रहते हैं। और इसी वजह से दोस्तों ऐसा देखा जाता है कि जो लोग ओवरवेट हैं उन्हें osteoarthritis बहुत ही जल्दी उम्र में डेवलप हो जाता है। दोस्तों, दूसरा इंपॉर्टेंट टिप है कि आप हफ्ते में लगभग पांच दिन तीस मिनट के लिए एक्सरसाइजेस करें, जिससे कि आपके जॉइंट्स को और मसल्स को स्ट्रेंथ मिले। दोस्तों, तीसरा इंपॉर्टेंट टिप है कि आप अपने ब्लड शुगर लेवल्स को बहुत ही अच्छे से मेंटेन करें। चौथा इंपॉर्टेंट टिप दोस्तों कि अगर आप अल्कोहल और स्मोकिंग करते हैं तो आप उसे प्लीज अवॉइड करें। और लास्ट बहुत इंपॉर्टेंट टिप दोस्तों कि आप सात से आठ घंटे की नींद लगातार जरूर लें। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक दवाइयों के बारे में जो आपके जोड़ों को एक सुरक्षा कवच देंगी और अगर आप arthritis से जूझ रहे हैं तो arthritis से संबंधित लक्षण जैसे कि पेन, स्टिफनेस, स्वेलिंग, उन सबको ये दवाइयां कम करने में आपकी बहुत ज्यादा सहायता करेंगी। सबसे पहली दवाई का नाम है गुआकम मदर टिंचर और दोस्तों ये ऐसे केसेस में इंडिकेटेड है जहां मरीज के हाथों के जोड़, रिस्ट यानी कि कलाइयां, एल्बो यानी कि कोनियां और आर्म्स यानी कि बाजुएं इन्वॉल्व होती हैं। दोस्तों ये क्रॉनिक रूमेटिज्म में दी जाती है दवाई और मरीज को क्रॉनिक रूमेटिज्म के साथ साथ लंबैगो यानी कि कमर के निचले हिस्से में या लो बैक एक की समस्या भी साथ में होती है। दोस्तों गुआकम मदर टिंचर किसी भी जोड़ से दर्द, स्टिफनेस और स्वेलिंग को कम करने में मरीज की बहुत ज्यादा मदद करता है। दोस्तों गुआकम मदर टिंचर के पांच ड्रॉप्स आधे कप पानी में डालकर आप दिन में तीन बार लगातार कंज्यूम कर सकते हैं। दोस्तों अगली बहुत ही इंपॉर्टेंट दवाई का नाम है रूटा ग्रेवियोलेंस और दोस्तों ये ऐसे केसेस में इंडिकेटेड होती है जहां पर मरीज के हाथों के जोड़ और कलाइयों के जोड़ में बहुत ज्यादा दर्द और अकड़न रहती है। दोस्तों रूटा ग्रेवियोलेंस ऐसे केसेस में भी दी जाती है जहां मरीज को लंबोसैक्रल एरिया यानी कि कमर में बहुत ज्यादा दर्द और अकड़न महसूस होती है और एड़ियों के जोड़ों में भी दर्द और सूजन हो जाती है। दोस्तों, रूटा ग्रेवियोलेंस ऐसे केसेस में भी दी जाती है जहां पर मरीज ये कंप्लेन करते हैं कि उनके हाथों पैरों में और स्पाइन वाले एरिया में इस तरह का दर्द है जैसे कि उन्हें बहुत ज्यादा चोट लगी हुई हो। दोस्तों, आप रूटा ग्रेवियोलेंस को 30 पोटेंसी में कंज्यूम करें और इस दवाई के दो दो ड्रॉप्स दिन में तीन बार लगातार कंज्यूम कर सकते हैं। दोस्तों, अगली बहुत ही इंपॉर्टेंट दवाई का नाम है मैंगनम एसेटिकम और ये ऐसे केसेस में इंडिकेटेड है दोस्तों जहां पर मरीज को जब arthritis की वजह से किसी जोड़ में सूजन आती है तो वो बिल्कुल चमकता हुआ लाल दिखाई देता है। मरीज ये भी कंप्लेन करता है कि उसके टांगों में सुनपन है और टांगों में कुड़वल यानी कि क्रैम्प्स लगातार रहते हैं। दोस्तों, मरीज ये भी कंप्लेन करता है कि उसके बॉडी में बहुत ज्यादा दर्द है और अगर बॉडी के किसी पार्ट को भी टच करा जाता है तो मरीज को दर्द का सामना करना पड़ता है। दोस्तों, आप इस दवाई को भी 30 पोटेंसी में लें और इसके दो दो ड्रॉप्स दिन में तीन बार लगातार कंज्यूम करें। दोस्तों, आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव और यूजफुल लगा होगा। Please don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much everyone and stay safe.